तो Samsung Galaxy S twenty one F E five G या फिर किसी भी samsung स्मार्टफोन के अंदर आप लॉक किस तरह से लगा सकते हो, ये सवाल मुझसे कई बार पूछा जा चुका है। तो इस वीडियो के अंदर हम यही जानेंगे कि आप samsung के स्मार्टफोन में किस तरह से लॉक लगा सकते हो ऐप के अंदर। नाउ अब देखो, अभी के समय में samsung के स्मार्टफोन में हमें काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलता है, जैसे ही नया अपडेट आता है बहुत सारे फीचर्स है, लेकिन samsung ने app lock को जो है हटा दिया है ऑफिशियली। अभी app lock आप ऑफिशियली नहीं इस्तेमाल कर सकते हो। कुछ स्मार्टफोन्स में एस सिक्योर, मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे मैं इसका लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर आपके फोन में सपोर्टेड है तो आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। ये samsung का ऑफिशियल एप्लीकेशन है एंड इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करके आप samsung स्मार्टफोन के अंदर app lock का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन काफ़ी सारे फोन्स में ये एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करता है। जैसे कि अगर मैं S twenty one F E five G की बात करूँ, जो कि मैं इस फोन से वीडियो का भी शूट कर रहा हूँ पोर्ट्रेट मोड से, तो इस फोन में ये एप्लीकेशन सपोर्टेड नहीं है। बाकी प्ले स्टोर के अंदर आपको काफी सारे एप्लीकेशंस मिल जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं एक सिक्योरिटी होता है कि क्या सच में वो app lock प्रोवाइड करेगा सही से, क्योंकि app lock के अंदर काफी सारे परमिशंस दिया जाता है, जिसके कारण मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करने वाला हूं। अगर आप लोग को थोड़ा बहुत भी सिक्योरिटी के मामले में अच्छा रहना है, अपने फोन को अच्छा रखना है, तो इस केस में मैं आप लोग को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप प्ले स्टोर में जाओ एंड कोई भी app lock का इस्तेमाल करो। तो फिर ऑप्शन क्या है? तो एक ही ऑप्शन है, आप सिक्योर फोल्डर के जरिए ऐप के अंदर लॉक लगा सकते हो। कैसे, आओ दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को फोन की सेटिंग्स के अंदर आना है, then scroll down करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी दिखेगा, इसके अंदर आना है। Then फिर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे सिक्योर फोल्डर दिखेगा, सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। अब जो फर्स्ट टाइम है यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर जो samsung अकाउंट का पासवर्ड है उसे डालना है। तो मैंने इसे पहले ही सेटअप कर लिया था, तो इसीलिए मैंने सिंपली अपना फिंगरप्रिंट दिया। नाउ samsung अकाउंट का जैसे ही आप पासवर्ड एंटर करोगे, आपके सामने इस तरीके का वेलकम टू सिक्योर फोल्डर करके एक ऑप्शन दिखेगा। सिंपली इसके ऊपर आप लोगों को कंटिन्यू के ऊपर टैप करना है। Then यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके का ऑप्शन शो करेगा। तो आप आ, कोई भी पासवर्ड, पिन, पैटर्न, फिंगरप्रिंट ये सारा चीज़ ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगे। ये काम करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है एंड यहाँ पे आप लोगों को फाइंड करना है सिक्योर फोल्डर एप्लीकेशन। तो आपके सामने सिक्योर फोल्डर एप्लीकेशन सिंपली दिख जाएगा। आप लोगों को सिंपली यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है एंड जो जो एप्लीकेशंस को इसके अंदर रखना चाहते हो सिंपली इसके ऊपर आप लोगों को मार्क करना है। फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ पे फोन पे को ऐड करना चाहता हूँ, तो मैंने फोन पे के ऊपर टैप किया एंड ऐड किया, तो ये सारा यहाँ पे ऐड हो गया। एंड ये जो जो एप्लीकेशन के ऊपर आप लॉक लगाना चाहते हो वो वो एप्लीकेशन आपने जैसे ही डाल दिया, इसके बाद आप लोग को थ्री डॉट्स पे टैप करना है। एंड यहाँ से आप देख सकते हो और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है, आप चाहो तो कस्टमाइज भी कर सकते हो, आपको डायरेक्टली वहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो ये सारा ऑप्शन है यहाँ पे जो भी बहुत सारा और भी कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है, लाइक आप, आप इसका कलर चेंज कर सकते हो, फॉन्ट चेंज कर सकते हो, तो अपने हिसाब से आप इसे कस्टमाइज कर लेना। And finally lock and exit के ऊपर टैप कर देना। ना अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो जो एप्लीकेशंस के ऊपर मैंने लॉक लगाया हुआ था, लाइक अगर मैं यहाँ पे फोन पे की बात करूँ तो फोन पे यहाँ पे अभी भी बाहर है, लेकिन जो लॉक के अंदर है वो एक दूसरा फोन पे है। एक तरफ से वो डुअल ऐप्स, जिस तरह से बाकी ब्रांड्स के स्मार्टफोन्स में, स्पेशली चाइनीज स्मार्टफोन्स पे आप लोगों ने देखा होगा कि डुअल ऐप्स, एक ही एप्लीकेशन का दो दो वर्जन आप दो दो अलग अकाउंट से कस्टमाइज कर सकते हो। तो इस तरह से दो दो एप्लीकेशंस आ गया। तो जो बाहर है इन सारे एप्लीकेशंस को सिंपली आप लोगों को लॉग आउट कर देना है, लॉग इन करके नहीं रखना है एंड अभी एक्सेस करना है उन सारे एप्लीकेशंस को। सिक्योर फोल्डर आप लोगों को दिखेगा, सिंपली पासवर्ड एंटर करना है या फिर फिंगरप्रिंट से भी आप कर सकते हो एंड ये सारे एप्लीकेशंस आप एक्सेस कर सकते हो। अब I know आप में से काफी सारे यूजर्स बोलने वाले हो कि ये एक परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं है। जी हाँ, मैं भी मानता हूँ कि ये एक परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं है एंड अभी के समय में काफी सारे एप्लीकेशंस भी आप लोग को इंडिविजुअली app lock का फीचर देता है। जैसे कि व्हाट्सएप की अगर मैं बात करूँ तो व्हाट्सएप के अंदर आप लोग को इंडिविजुअल app lock का फीचर मिल जाएगा। तो आप व्हाट्सएप को या फिर और भी ऐसे काफ़ी सारे एप्लीकेशंस है जिसके अंदर आप लोग को app lock का फीचर मिल जाएगा, तो उन सारे एप्लीकेशंस में तो आप लोग को मिल जाएगा। लेकिन यही एक और ऑप्शन है अगर आप अपने फ़ोन को सिक्योर रखना चाहते हो। बाकी अगर आप लोग को कोई भी प्ले स्टोर से app lock इस्तेमाल करना है तो आप बेशक कर सकते हो, लेकिन सिक्योरिटी पर्पस की जहां पे बात आती है तो मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर कर देना, साथ ही साथ आई डिजिटल Touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.